पड़ाम मेरे प्यार इश्रोतागणों, मैं कथा वाचा कंकुर, आज आपके सामने प्रसुत करने जा रहा हूँ, बड़ों के जीवन से शिक्षा के अंतरकत कथा लिखित मुनी की सच्चाई शंक और लिखित नाम के दो मुनी थे, दोनों सगे भाई थे, दोनों अलग-अलग आश्रम बना कर रहते थे, और भगवान का भजन करते थे, ये दोनों मुनी धर्म शास्त्र के बड़े भारी विद्वान थे, इन्होंने इस्मृतिया बनाई हैं, शंक मुनी बड़े भाई और लिखित मुनी चोटे, एक बार लिखित मुनी अपने बड़े भाई शंक मुनी से मिलने उनके आश्रम में गए, शंक मुनी उस समय वन में गए थे, लिखित मुनी भूके थे, उन्होंने अपने बड़े भाई के आश्रम के वरक्ष में से एक वरक्ष का पका हुआ फल तोड़ा और उसे खाने लगे इतने में शंक मुनी वहां आये अपने छोटे भाई को आया देकर उन्हें कुछ प्रसंदा तो हुई किन्तु लिखित मुनी के हाथ में फल देकर उन्हें कुछ खेद भी हुआ उन्होंने पुछा लिखित यह फल तुम्हें कहा मिला लिखित उसका यह काम तो चोरी कहलाएगा शंक ने फिर से पूछा कोई चोरी कर ले तो उसे क्या करना चाहिए लिखित बोले उसे राजा के पास जाकर अपना पाप बता देना चाहिए और पाप का जोई दन्य मिले उसे भोग लेना चाहिए दंड भोगने से पाप के दोश्ट से शुद्ध हो जाता है यदि वह इस लोग में पाप का दंड ना भोग ले तो मरने पर यमराज के दूट उसे पकड़कर नरक मिले जाते हैं और बहुत दुख देते हैं शंक मुनी ने कहा तुमने मुझसे बिना पूछे मेरे आश्रम के व्रक्ष से फल लेकर चुगूरी का पाप किया है अब तुम राजा के पास जाकर इसका पाप का दंड ले लो और तभी यहां पर आना लिखित मुनी वहां से चलकर राजा के पास पहुँचे राजा ने उन्हें पढ़ाम किया और वह स्वागत सतकार करने लगे किन्तो लिखित मुनी ने राजा को अपना सतकार नहीं करने दिया उन्होंने अपना अपराद बता कर कहा आप मुझे दंड दीजिए राजा ने कहा राजा जैसे दंड देता है वैसे छमा भी कर सकता है मैं आपका अपराद छमा करता हूँ लिखित मुनी बोले धर्म शास्त्र के नियम मुनी लोग बनाते हैं राजा को तो प्रजा से उनकी नियमों का पालन कराना चाहिए मैं तुमसे छमा लेने नहीं आया दंड लेने आया हूँ मेरे भाई ने इसने वश मेरा करतवे सुझा कर मुझे यहां भेजा है मुझे अपराद का दंड दो राजा को मुनी का हट मानना ही पड़ा उन दिनों चोरी के अपराद का दंड था चोर के दोनों हाथ काक लेना राजा की आग्या से जल्लाद ने मुनी के दोनों हाथ काक लिए हाथ काक जाने से लखुत मुनी को कोई दुख नहीं हुआ वे बड़ी प्रसनता से शंक मुनी के अश्रम पर लॉट आये और बोले भाईया मैं अपराद का दंग ले आया शंक मुनी ने छोटे भाई को खिर्दे से लगाया और बोले तुमने बहुत अच्छा किया आओ अब इस्नान करके दुफैर की संध्या करें नदी के जल में स्नान करके जब तरपड़ करने के लिए लिखित मुनी कटे हुए हाथ आगे किये तो जग से उनकी हाथ पूरे निकल आये वे समझ गए ये उनके बड़े भाई की करपा का फल है उन्होंने बड़ी नमरता से पूछा बहिया जब मेरे हाथ उगाही देने थे तो आपने उन्हें यहां क्यों नहीं काक लिया शंक मुनी बोले दंज देना हराजा का काम है दूसरा कोई दंज दे तो उसे पाप होगा लेकिन करपा करना तो सदा ही श्रेष्ट है इसलिए तुम्हारे उपर करपा करके मैंने तुम्हारे हाथ ठीक कर दिये बेना पुछे किसी की भी कोई भी वस्तो लेना चोरी है यह बात इस कथा से भली प्रकार समझ में आ जाती है धन्यवाद